नमस्कर दूस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स की यूट्यूब एजुकेस्टन चैनल में आज की उडिय लेक्चर में हम डिटेल में स्टूडी करने वाले हैं किड्नी स्टॉन की दवा के बार में किड्नी स्टॉन की जिसको हम गुर्दे की पतरी भी कहते हैं किड्नी की अलग अलग एरिया होते हैं कि चाहे वो ब्लेडर का बाग है या फिर यूरेटर है या फिर जो किड्नी का में बाग होता है वहाँ पी इस तरह से स्टॉन बन जाते हैं तो उसको ठीक करने के लिए जो दवा यूज होती है उसके बार में मार्च के उड़ी लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे तो किड्नी स्टॉन में स्पेसली होता यह है कि जब किसी को स्टॉन होता है और वो स्टॉन पास होने लगता है आपके यूरिनरी सिस्टम के अंदर तो इस तरह से पेसाब जब आपका आता है तो वो डार्क कलर का आता है या फिर पेसाब में खून आता है कि जब आप urine test कर आते हैं तो उसके अंदर देखने को मिलता है कि urine test के अंदर RBC यानि कि red blood cell देखने को मिलते हैं फिर दूसरे कुछ symptoms हम देखे kidney stone के दोरान तो पेट में दर्द होना कि जिसको हम colic pain कहते हैं फिर back pain जैसा feel होता है especially यहाँ पे यह जो area है कि जो पीछे का side का जो हमारे area होता है especially जहाँ पे इस तरह से हमारे kidneys होती है तो वहाँ पे आपको काफी ज्यादा दर्द होता है तो इसको ठीक करने के लिए जो दवा यूज होता है जो इसको clear stone drops कहते हैं तो उसके बारे में हम detail में सिखते हैं आज की वीडियो लेक्चर में है तो जानते हैं कि किस तरह से यह medication अपना काम करती है और कितने dose में आप उसको use कर सकते हैं तो शुरू करते हैं आज का lecture और जानते है clear stone drops के बारे में तो ऐसो ही समझे कि आपको बहुत सारी दवायों के बारे में सीखना है medicine course को जोइन कर सकते है पार्मरोक्स के अब उपर तो यह course जोइन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box के अंदर मिल जाएदगी तो अब आते हैं topic प्योड समझते है clear stone drops के बारे में तो यह ऐसे class के दवाई है कि जो specially kidney stone related जो problems होते है उसको ठीक करने के लिए use की जाथी है उसके manufacture के हम बात करे तो SBL Private Limited जो जो उसके manufacture है कि जोसका headquarters जो वो डैली में है और यह medication का हम type देखे तो homeopathy medication है और यह kidney stone के जो अलग-अलग symptoms होते है उसको ठीक करने के लिए use की जाथी तो यहाँ पर आप उसका content देख सकते है कि SBL World Class Homeopathy उसके manufacture है और यहाँ पर लिखा है clear stone drops 30 ml जितना यह content आता है जो drops के रूप में आपको जो यूज करना होता है फिर आगे यहाँ पर आप देखो उसके indications यहाँ पर लिखे है कि जब painful urination होता है मलकि urine में जलन होती है और दर्द होता है और साथ उसाथ blood आता है urine के अंदर colic pain होता है या फिर renal pain जिस कोम कहता है या फिर kidney stone related जो problem से उसमें यह दवा यूज की जाती है कोई इसके contraindications जो नहीं होते हैं और खासकर 10 से लेकर 15 drops जितने patient यूज करता है 1 4th cup जितने जो पानी के अंदर और वो जो है वो दिन में 3 बार जो ले सकता है तो इस तरह से label के उपर भी proper dose के information साब को दी हुई होती है फिर एक ध्यान यह रखना है कि जब भी आप उसको use कर दे अच्छे से bottle को जो है वो सेख करनी होती है तो use हम देखे तो जो treatment जो है kidney stone के उसमें इसको use किया जाता है कि जैसे कि ureter के अंदर समझे कि आपका stone है bladder में है, colic pain हो रहा है burning हो रही है urine करते वक urinary problem है या फिर जो kidney stone को dissolve करने के लिए भी ये medication को जो ही वो use की जाती है तो specially आप यहाँ पे देखो कि ये जो stone जो आपके ureter के अंदर है, आपके bladder के अंदर है या फिर इस तरह से specially जो kidney का जो main bug है वहाँ पे आपका stone जो फस चुका है तो ये medications लेने के बाद क्या होता है कि ये जो stone है वो देरे-देरे ये हमारी urinated rack के अंदर जो ही वो pass होने लगता है और इस तरह से ये kidney stone जो है वो आगे kidneys में से नीचे उतर के ureter में आता है कि जिसको हम पेसाप की नली कहते हैं कि ये जो ये सापकी नली में यहाँ पे ये stone देख रहा है और ये stone देरे-देरे वास से आगे pass होके इस तरह से आपके bladder में आ जाता है और bladder में से फिर urine के थूँ जो है वो आपके सेरीर में से पहार निकल जाता है तो advice ये होते है कि जब भी आप ये stones को remove करने के लिए जो medications use कर रहे है clear stone drop तो उस दोरान पानी ज़्यादा पीना होता है कि at least patient जो वो तीन से पांच लिटर जितना पानी पिये कि जिससे क्या होता कि ये stone तो आगे pass होगा साथे साथ वो dissolve भी होने लगते उसके टुकडे होने लगते और वो आपके पेशाप के थरो आपके urine के थरो आपके सरीर में से बहार निकल जाता है साथी जो अलग symptoms होते हैं कि जैसे colic pain हो रहा है कि काफी आपको दर दूरा है वो ये दावाई लेने के बाद कम हो जाता है फिर आपको पेशाप करते वक्त जलन होते हैं जिसको burning कहा जाता है कि burning sensation होते है यूरीन करते हैं तो उसको भी ये medication जो ठीक कर देती है और important बात ये है कि ये medications लेने के बाद जो stone है वो समझे कि काफी बड़ी size में तो दिरी दिरे वो तूटने लगता है या फिर वो dissolve होने लगता है कि जिससे दर्द भी आपका काम होता है और easily वो पेशा आपके थ्रूजे वो निकल जाता है तो उसके content के हम बात करें तो अलग-अलग जो herbal ingredients जो होते हैं homeopathic जैसे के barbaris, vulgaris करके उसके इंदर present है फिर सरसा, parilla उसके इंदर present है Osimum, Canum present है अलग-अलग जो है वो ingredients उसके इंदर present है अब बात करते हैं उसके dose की तो किसने dose में आप उसको यूज करते हैं तो minimum 10 से जितने 10 से 15 drops आपको लेने होते हैं कि जो bottle जो है उससे आपको approximate 10 से 15 drops लेने होते हैं और वो one fourth cup जितने पानी के इंदर लेना होता है और वो दिन में 3 या 4 बार जो है वो patient ले सकता है और accurate dose लेने से आपको जो बेस टिजल मिलेगा थोड़े ही दिनों में और आपके ही जो stone है वो easily जो निकल जाते हैं अब ये दवाई के side effects के हम बात करते हैं तो side effects कोई है ही नहीं विकाज ये completely herbal medicine से, homeopathic medication से safe है यूज़ करना बट सिर्फ और सिर्फ तब कोई side effect हो सकते हैं अगर किसी को इसके जो ingredients से उसकी allergy है कि जैसे हमने अभी उसका content के बात की content में से कोई भी ingredient के समझो कि आपको allergy है तो वो case में ही किसी को problem हो सकता है वरना उसके कोई भी side effect नहीं है completely safe है इसको use करना warnings के बात यह रहेगी कि अगर किसी भी ingredient के आपको allergy है कि जैसे मैंने अभी आपको discuss के उसके ingredient उसमें से को ingredient के आपको allergy है तो आप ये medication को use ना करें फिर ये medication को बच्चों से दिरू रखना है और cool place पे उसको अच्छे से store करना है तो ऐसे ही समझो कि आपको detail में सीखना है बहुत सारी दवायू के बारे में कि जैसे आज हमने यहाँ पे clear stone drops के बारे में सीखा ऐसे बहुत सारी दवायू के बारे में आपको सीखना है तो आप medicine course को join कर सकते है फार्मा रॉक्स के आप उपर तो ये course को join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box में मिल जाएगी Good luck and all the best